अगर आपके पास कोई नई वेबसाइट है तो आप क्या स्ट्राइजी यूज करोगे कैसे रैंक करोगे आज इसी बारे में मैंने एक चेक लिस्ट बनाई है जिसको आपको ध्यान में रखकर निव वेबसाइट को आपको आप्टिमाइज भी कर सकते हैं और उसे प्रोमोट क कर सकते हैं इजी वेबसाइट में आपको यह वीडियो पसंद आए तभी आप मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और कॉमेंट्स करें ओके सो लेट्स स्टार्ट कि हमारा जो चेक लिस्ट है फॉर दा निव वेबसाइट वो सिस्टम वर कैसे करता है ओके सब आइंगे कैसे डिफरेंट्ली कोई आप रिसर्च करते हो तभी तो आएंगे न अगर मेरे को एस्यों में किसी को करें राइट जैसे मैंने का की are services in Delhi निखर दुब्धाई में मैं चलो बैठा हूं ठीक है तो मैंने लिखा दुबई के अंदर लोग मेरे को सर्च करें वो मेर अगर आपने बैठे हो डेली में तो कोई भी नीच हो कोई भी सीटी जो सबके लिए रूल्स एक ही है तो मैं आपको एक एक जामपल बताया हो कि इस तरीके कीवर्ड जब आप सर्च करते हो क्योंकि आपको अपनी साइट की प्रोमोशन करानी है अपने साइट की ट्रैफिक ब जिससे आप चाहते हो कि आपके साइट से डीजल साय यही सब कि एम्स होते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है की टीजर्च करनी है किवर्ड रिसर्च कैसे क Ale और मैंने उसी के according कीवर्ट को research करता हूँ तो मेरे जो target मार्केट है कहा होगे दुबई हैं अब suppose कर लो सो मैंने क्या क्या तूल्स को use करता हूँ HRDF ऐह HRDF में मैंने डाला SEO agency और मेरा target market जो है United Arab UAE हो गए और इसको मैंने किलिक कर दी तो जैसी देखा तो यहां पर मुझे को कीवर्ड एडियाज भी आ गए यहां पर कोस्टेंस भी आ गए और सो आपको यहां पर सजेशन्स दे रहा है कि इस तरीकी कीवर्ड से आप अच्छे डिजल्स मिल सकते हैं तो सबसें पॉर्टिंट क्या है आपको चाहिए अगर आप टूल्स करते हो यह आपके लिए यह नहीं है तो आपको क्या करना एफ्रेंट्स आपको जाना गूगल में उस तरीकिवर्ड को एड करने और उससे आपको जो रिजल्स आएंगा अपने कॉंपेटिटर के साइट को चेक कर लो राइट नेक्स्ट है आप रखना है कि कीवर्ड इसर जिए इंपॉर्टेंट फैक्टर ओके राइट कीवर्ड से राइट बिजने सांग इफिरेंट्स यह आपको ध्यान रखना कुछ अच्छे कीवर्ड से जिससे आपको हमेशा रिजल्स मिलेंगे उस पर कॉंसेंट्रेट करना है राइट तो यह दिर कॉंपटीटर की एनालेसिस करो कॉंपटीटर एनालेसिस करने का मतलब क्या है जैसे मैंने साइट बिल्कुल नहीं है और मैं देखूंगा कि यह लोग जैसे डिजिटल नेक्स होगा या अनदर जो वेफसाइट यहां पर रैंकिंग कर रहे हैं वह क्या इसको एनल कि यह किस तरीके से इन्होंने अपने साइट के अंदर कॉंटेंट इंडस्ट्री सर्विसेज एड किये देन एकॉर्डिंगली मैं अपने साइट में भी वही सेम इंप्लीमेंट करूंगा बेखुल तरीके से कैसे हमारा सिस्टम वर्क करता है जो यह इन्होंने सब कुछ अ आपको चेक करने पड़ेंगे दो-तिन कॉंपेटिटर वेबसाइट जिससे आपको की हिल्प मिल सकते हैं जब भी आपको कीवर्ड के बारे में तो सोचना ही है जो आपकी फोकस कीवर्ड है लेकिन रिजल्ट्स चल दिलाने के लिए आपको फोकस ऑन दा लॉंग टेल कीवर जिसकी कॉंपेडिशन लो हो तो आपको यह भी सर्च करनी है कि लॉंग टेल कीवर्ड को कैसे आप सर्च कर सकते हैं तो आप दो क्या पर अगर मेरा कुछ टार्गेट कीवर्ड से रिलेटेड है इस तरीके कीवर्ड को मैं डेफनेटल सर्च करना चाहूंगा कि हाओ टी इसजन से सो ने जैटैंट फ़का है केड़ इस तरीके के वर सो में जाओंको कि पहले में लांगटियान की वर्च को प्रमोट कर लू देन मैं वहां पर फिर सौर्टील से स्टार्ट करोगा प्रोमोसर्स सो मैं इस को काफी टाइम से प्रमोट कर रहा हूं आग थिंक इस भी यहां पर भी दिख रहे हैं यह आप दोको सेवेंथ या सिक्स या सेवेंथ पोजीशन एट पोजीशन पर हैं ओके सो डेफनेटली यू कैंड दू दा सेम थिंग आप अपनी प्रोमोशन के लिए भी कर सकते हो अभी आप दोको मैं सारे कीवर्ट्स पर थोड़ी थोड़ी चे सब्सक्राइब करना है और उसके बाद आपको उसके लॉंग तो कीवर्ट्स पर वर्क करना है जिससे कि आप उससे बेटर रिजल्स ला सकते जल्दी रिजल्स ला पर आपके आने स्टार्ट हो जाएंगे रैंक में अब चलता है इनलिस हो गई वह आपको अडिया लगेंगे वह किस तरह के कीवर्ट्स यूज कर रहे हैं और देन अन पेज एक्टिविटी अन पेज एक्टिविटी में आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स बहुत ही कॉमे आप करने है इसलंग में हम था आपक के औप यहां बेकर न Wisconsin ध्याल मार्केटिन को अब इडिजिटल का मार्केटिंग श कर स्र EX喝 यहां पर यूज कर रखें राइब हैंग वह तक बियूज मार्केटिंग कैने मार्की 토난 अब अब हम तरे अपने जहां पर यूज कर र睡 कर The Next Options, मैं याता हूँ इस पे, हां, Image Altag भी अकर आपके साइट में कोई images हैं, तो इसमें आप Image Altag को में भी keywords उसे कर सकते हूँ. तो, variations आपको रखना है, रिपीट रिपीट नहीं करना है, repetitive keywords करोगे तो आप वो spamming में चली जाएगी. आपको इन 5 points को on page SEO के लिए रखना है, then technical SEO, technical SEO में आप 99% users mobiles के दुरू आते हैं, आपको concentrate क्या करना है, आपकी site responsive होने चाहिए, fast open होने चाहिए, उसके लिए आप Google page speed use कर सकते हो, जिससे आप देख सकते हो कि आपकी site की कितनी speed है, उसके बार आपको XML site map को भी आपको create करना है, और उसे Google search console के अंदर add करना है, then आपको robot.txt भी आपको बनाने परेंगे, अगर आपकी site multiple language में, तो HREF language आप यूज करते हो, तो उसको करना परेंगा, canonization यूज करने परेंगे, implement schema markup for the risk snippets, आप इसको यूज भी कर सकते हो, so, सबसे core क्या हो गए, आपको technical issue में, आपकी site fast open होने चाहिए, error free होने चाहिए, किसी तरीगे का कोई error नहीं होने चाहिए, इसको आपको ध्यान में रखना है, then user experience, make sure your website is user-friendly with clear navigation, optimize for the mobile devices, मैंने आपको बताया, minimize intrusive pop-up and interstitial, मतलब कि आपको जो है, pop-up वेगरा बहुत ही कम समय यूज करने है, अगर आपकी services या कुछ आप उसमें, कुछ pop-up डालते हो, कि नहीं, 20% off, on the some festivals, कुछ इस तरीके से आते हैं, तो भी आप यूज करो, otherwise, वो customer को divert कर देता है, उन्ची जो में, so, definitely, जब कोई occasion हो, या कुछ आपका कुछ बनता हो, इस तरीके से, कि कुछ आप offer लगाना चाहते हो, तभी आप इन terms को आप use करो, okay, but आपकी side की clear होने चाहिए, navigations clear होने चाहिए, जिससे की logo में, यही confusion ना हो, exact मुझा अगर SEO से search करनी है, तो definitely, मैं SEO वाला page पे जाओंगा, definitely मैं देखोंगा कि और क्या क्या, इसमें services है, definitely details में ही जाने के बाद, आपको leads generate कर सकते हो, sales generate कर सकते हो, right, user experience के बाद, आपको ध्यान में रखना है, content creation, सबसे important part, content आपका बेटर होने चाहिए, publish high quality, unique and valuable content regularly, use keyword optimization techniques and avoid keyword stuffing, create corner store content and pillar pages to in-depth topics, update and refresh old content for the relevancy, आपको अपनी site new site है, तो definitely आपके content बिल्कुल डिफ्रेस होने चाहिए, बिल्कुल accordingly आपने उसमे keyword optimize करने पड़ेंगे, आपको every time user engagement कैसे बनाना है, वो use करने है, images आप add कर सकते है, videos आप add कर सकते हैं, जिसे कि लोग उसमें interact हो सके, so कितने times आप users को अपने site पर रोग सकते this depends on you, so आपको internal link structure इस तरीके से अच बनाने होगे, जिससे की proper तरीके से users involved हो, और आपको leads मिल सके, Link building, build high quality backlinks from the authoritative and the relevant website, spamming link को आपको use नहीं करने है, low quality backlinks नहीं करने है, तरीके से आपको backlinking बनानी है, जिसमें आपकी high DSI traffic हो, guest post आप reputable website में use कर सकते हो, promote your content on the social media and industry forums में भी आप इसे use कर सकते हो, तो कहने का मतलब क्या है कि आपको हर strategy तरीके से अगर आपने use कर ले, अपने content के अंदर, आप अपने link building strategy अच्छे तरीके से use करते हो, तो definitely आपको results आने ही आने है, उसको कोई रोक नहीं सकता है, right, social signals आपको हमेसे ध्यान रखना है कि जब भी आपको content publish करते हो, so definitely आपको उसको एक audience तक पहुचाना है, तो definitely आप उसे social signals मतलब कि वहाँ share कर सकता है, अपने content को, जिससे कि उसकी value थोड़ी सी बढ़ जाती है, और अगर लोग share होती है, और content informative है, तो definitely आपको वहाँ पे benefit मिलना ही मिलना है, okay, क्योंकि वहाँ पे जो लोग like करेंगे या subscribe कर रहे हैं वहाँ पे, definitely वह Google में को पता चाल जाता है कि यह content better है, और इसे हम top पे देने में, मतलब कि वह चीजी top पे आ जाती है, उसके लिए थोड़ी सी backlink की जरूरत है, जो आप बनाऊगे, और कुछ tips है, जो आप उसको follow करोगे, तो definitely आपको better results मिलेगा, local issue अगर आपको साइट है, दुबाई जैसे like the city based है, तो definitely आपको local issue की विजर्ट पर रहेगी, क्योंकि यहाँ पे top 3 की ranking की strategy होती है, top 3 में आप आप आगे तो definitely आपको यहाँ से ही business maximum मिल जाएंगे, so आपको local issue अगर आपको करना है, तो definitely आपको इसको भी concentrate करना पड़ेगा, and depends on your market, क्या आपकी market क्या है, city based है, state based है, या India based है, या global based है, या another country की based है, it depends on you, और अगर local issue करने हैं, तो definitely आपको Google my business listing में आपको महाँ पर claim and optimize करने पड़ेंगे, ensure consistent map, यानि name, address, phone number, information आपको add करने पड़ेंगे, acquire online reviews and datings आपको देलाने पड़ेंगे, जिससे कि आपकी जो वहाँ पर reputation है, वो बने, है, so definitely आपको local issue के लिए optimize better करने पड़ेंगे, जब आप इतने सारे process करते हैं तो आप चाहते भी होगा कि देखना कि मेरे site पर क्या हो रहा है, so उसके लिए Google analytics से webmaster tools है, webmaster tools में आपको बहुत सारे errors मिल जाएंगे, अगर site पर होंगे तो differently वहाँ से आप उन चीजों को control कर सकते हो, analytics से आप पूरी data analysis कर सकते हो कि actual में users कहां से आ रहे हैं, keyword research क्या लोग search कर रहे हैं, किस page पर आ रहे हैं, कितने देर रुक रहे हैं, क्या उस पे से किसी और page पर गया है, कितना times उन्होंने लगाया उस particular page पर क्या leads आ या नहीं आए, so you need to be consider everything through the Google analytics से आप कर सकते हो, regular SEO auditing करना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं technology market में आ रहे हैं, industry पर definitely you need to be optimize, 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 always use the reference content, हमेसा जो update हाते हैं उसको आप यूज़ करोगे, definitely आप हमेसा rank पर बने रहोगे, content promotion, content promotion के लिए आप बहुत सारी signal यूज़ कर सकते है, email marketing हो गए, social media हो गए, out reaching हो गए, so definitely these are the lots of the things where you can promote your content, content promotion means your website promotion, mobile optimization के मैं बात कर रहा था कि fully optimized, responsive and mobile friendly होनी चाहिए, यह बहुत ही जरूरी है most of the people coming from the mobile, so आपको यह चीज़ ध्यान रखना है, secure your website, आपकी जो new website है, वो HTTPS से open होने चाहिए, जिसे security मिलती है और आपकी rank भी improve होते है, avoid common SEO mistakes, don't use the black hat SEO strategy, आपको यूज़ नहीं करनी है, cloaking यूज़ नहीं करनी है, keyword stuffing नहीं करनी है, avoid duplicate content, यूज़ आपको always avoid करनी है, duplicate content आपको यूज़ नहीं करनी है, same content दुसरे page पर नहीं लगाने है, यह आपको ध्यान में रखना है, patience and persistence, so friends, सबसे important is patience, patience है तभी आप इसे करो नहीं है, तो definitely मत करो, आप paid campaigning कर लो इससे better, लेकिन एक फायदा यह है, जब आपकी rank आ जाती है first पे, फिर आपको किसी paid की जोड़त नहीं पड़ती है, so, आपको करना क्या है, you need to keep patience, patience रखे बेटर results आएंगे, और अगर आपने patience रखे अच्छे work करते हो, तो definitely कहीं जाने की जोड़त नहीं है, leads और अगर आपकी product है, sales तो definitely होने ही होने है, कोई इसमें extra charges नहीं लगने है, automatically जो होंगे, आपको अपने site के अंदर update करने है, आपको अपने site के प्रोड़क्ट बनाने पड़ेंगे, list करनी पड़ेगी, आपको अपने product की services को better करना होगा, और definitely these are the chances to increase leads and sales, so friends, अगर आपकी नहीं website है, definitely आप इन techniques इसको follow up कर लो, you will be get a better results, अगर आपके पास tool है, to HRDF tool मैं हमें सा prefer करता हूँ, कि लोग इसी tool के थूरू काफी ज़्यादा आपको idea लग जागे कि actual में market कहां पे है, कितना search है, कितना तरह का competition है, क्या क्या आपको face करना, everything, आपको keyword पर rank कराना है, सब कुछ यहां से मिल जा a better results, अब आपको क्या details में कास मुझे SEO services, SEO courses मिल जाते हैं, जिससे कि आपको better results और भी अच्छा जरीके से सीखने को मिल जाती, right, so friends, मैं आपको बताता हूँ, यहां पर आपकर मेरे channel पे आप आते हो, और channels के तुरू आप देखो, यहां पे सबसे पहला जो created playlist है, वो है beautiful playlist, यहां पे आके मैंने everything, जो आज की industry में work होते हैं, उसी तरीकी के चीजों को मैंने यहां पे implement किया, on page, off page, technical, everything, so you can see here, lots of the video here, and आप इस details में अगर आपको जानना है, तो आप definitely इस videos को follow करो, इनके rules देखो, मैंने किस तरीके से implement किया, promotion के लिए on page, off page, technical, so definitely आपको काफी idea य results, right, so friends मैं चाओंगा अगर आपको मेरी channel या मेरी video यह पसंद आती है, तो definitely आप मेरे video को like करे, channel को subscribe कर ले, futures के लिए, और comment जबर करे, कोई भी problem हो, आप definitely comment करके मुझे से पूछ सकते हैं, तब तक के लिए friends, good day for all of you.